जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो का थंबनेल देखकर आपने अनुमान लगा ही लिया होगा कि आज के इस वीडियो में हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। प्यारे साथियों, आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है IAS का प्रमोशन, कि एक IAS ऑफिसर का किस तरीके से प्रमोशन होता है, कितनी साल के बाद में उसका कौन सा प्रमोशन होता है। इसके अलावा प्यारे साथियों, दूसरा टॉपिक है हमारे इस वीडियो का कि एक IAS ऑफिसर किस तरीके से cabinet secretary of India बनता है, मतलब IAS ऑफिसर से cabinet secretary of India बनने तक के सफर के बारे में बात करने वाले हैं। इसके अलावा प्यारे साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबसे कम उम्र के IAS ऑफिसर के बारे में, जो कि फ्यूचर में cabinet secretary of India बनने के दावेदार होने वाले हैं। इसके अलावा प्यारे साथियों, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं IAS बनने के लिए सबसे सही उम्र के बारे में। यदि आप IAS ऑफिसर बनना चाह रहे हो, आपका सपना है यूपीएससी की तैयारी करके कलेक्टर बनना, तो कौन सी ऐसी उम्र है जिसमें IAS ऑफिसर बनना सबसे ज़्यादा अच्छा है ताकि आप cabinet secretary of India बन पाए। इन टॉपिक के ऊपर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। प्यारे साथियों, मैं इसी चैनल के माध्यम से इसी तरीके के बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहता हूं। यदि आप इसी तरीके के बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हो तो एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और आप लाइक भी जरूर कर देना। अब हम अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्यारे साथियों सबसे कम उम्र के IAS ऑफिसर के बारे में। देखो, सबसे कम उम्र के IAS ऑफिसर है अंसार शेख, जो मात्र 21 साल की उम्र में IAS ऑफिसर बन गए थे, जो कि महाराष्ट्र के हैं, 2016 के बैच से थे ये। उसके बाद हम सेकंड नंबर पर बात करते हैं रोमन सेन, जो कि बाईस उम्र, 22 साल की उम्र में IAS ऑफिसर बन गए थे, राजस्थान के हैं, 2013 के बैच से थे ये। उसके बाद हम बात करते हैं स्वाति मीना नाइक के बारे में, जो भी 22 साल की उम्र में IAS ऑफिसर बन गई थी, राजस्थान की थी, 2007 के बैच की थी। तो इस तरीके से ये वो कैंडिडेट हैं जो सबसे कम उम्र के IAS ऑफिसर हैं। ये उनका बैच है, ये किस स्टेट से ये हैं, वो किस उम्र के IAS ऑफिसर बने थे, ये है ये उनका नाम जो आप आसानी से पढ़ लेना। अमृत से औरंगाबादकर है, अंकुर गर्ग है, स्मिता सभरवाल है, गौरव गोयल है, टीना डाबी है, एस सुश्री है। ये कुछ ऐसे IAS ऑफिसर हैं जो सबसे कम उम्र में IAS ऑफिसर बन गए थे, जो कि इन फ्यूचर में cabinet secretary of India बनने वाले हैं। अब अब यहाँ पर हम बात करते हैं IAS ऑफिसर के प्रमोशन के बारे में, और यहाँ पर हम टोटली चार पॉइंटों के ऊपर बात करने वाले हैं। पहला, प्रमोशन के बारे में कि किस पद पर प्रमोशन होगा। दूसरा, कितनी सर्विस एज के बाद में आपका प्रमोशन होने वाला है। तीसरा, ग्रेड पे क्या रहेगा और स्टार्टिंग बेसिक पे क्या रहेगा। इन चार टॉपिक के ऊपर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। प्यारे साथियों, जब कोई भी कैंडिडेट IAS ऑफिसर बनता है तो उसे दो कैडर मिलते हैं, या तो उसे सेक्रेटरीट मिल सकता है या उसे फिर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मिल सकता है।
अब सेक्रेटरीट किसको मिलता है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन किसको मिलता है, ये डिपेंड करता है उनकी रैंक के ऊपर। यदि अच्छी खासी रैंक है तो उन्हें सेक्रेटरीट मिल जाता है, और यदि कम अच्छी रैंक है तो उन्हें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मिल जाता है। अब प्यारे साथियों, आप IAS ऑफिसर बन गए, उसके बाद आपका ट्रेनिंग होगा। ट्रेनिंग के तुरंत बाद आप असिस्टेंट सेक्रेटरी या फिर प्यारे साथियों आप सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के रूप में काम करोगे। यदि आपकी पोस्टिंग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में होती है तो आप सबसे पहले एज ए एसडीएम काम करोगे, और यदि आपकी पोस्टिंग सेक्रेटरीट में होती है तो सबसे पहले आप एज ए असिस्टेंट सेक्रेटरी काम करोगे। इनका स्टार्टिंग बेसिक पे छप्पन हज़ार सौ रुपया होता है, ग्रेड पे टेन होता है, और इनकी ये जो सर्विस होती है प्यारे साथियों, स्टार्टिंग के पहली साल से लेकर चौथी साल तक इनको इन पदों के ऊपर काम करना पड़ता है। जैसे इनकी चार साल की सर्विस कंप्लीट हो जाती है, जैसे चार साल की सर्विस कंप्लीट हो जाती है तो प्यारे साथियों जो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट था, जो एसडीएम था, वो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बन जाता है। जो असिस्टेंट सेक्रेटरी था वो अंडर सेक्रेटरी बन जाता है। इनका बेसिक पे जो पहले छप्पन हज़ार सौ था वो सड़सठ हज़ार सात सौ हो जाता है, ग्रेड पे ग्यारह हो जाता है। और इनकी जो ये इनका जो ये वाला प्रमोशन है इनका तब होता है जब इनकी सर्विस चार साल की हो जाती है, और इनको अपनी सर्विस के पांचवीं साल से लेकर आठवीं साल, मतलब टोटल तीन साल इनको इन पदों पर काम करने का मौका मिलता है। पांचवीं साल की सर्विस से लेकर आठवीं साल की सर्विस तक इनको इन पदों पर काम करने का मौका मिलता है। उसके बाद हम आगे बात करते हैं प्यारे साथियों, जब इनकी आठ साल की सर्विस कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद प्यारे साथियों जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है उनका प्रमोशन हो जाता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के रूप में, डीएम के रूप में। जो अंडर सेक्रेटरी हैं इनका प्रमोशन हो जाता है डिप्टी सेक्रेटरी के रूप में। इनका जो स्टार्टिंग बेसिक पे है वो अठहत्तर हज़ार आठ सौ हो जाता है, ग्रेड पे बारह हो जाता है। और प्यारे साथियों इनकी जो इन पदों पर पोस्टिंग है वो तब होती है जब इनकी सर्विस आठ साल की पूर्ण हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। नब्बे साल से लेकर बारहवीं साल तक इनको इन पदों पर काम करने का मौका मिलता है। जब प्यारे साथियों इनकी सर्विस बारह साल की कंप्लीट हो जाती है, बारह साल की सर्विस कंप्लीट होने के बाद फिर से इनका प्रमोशन होता है। और प्यारे साथियों जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ही रह जाते हैं। लेकिन इसमें सीन क्या होता है, पहले ये छोटे जिले के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे, अब इनको बहुत बड़ा जिला दे दिया जाता है जिसका क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों ज़्यादा है। जो डिप्टी सेक्रेटरी हैं उनको डायरेक्टर बना दिया जाता है। जो बेसिक पे है वो अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाता है। ग्रेड पे बारह के बजाय तेरह हो जाता है। और प्यारे साथियों इनको इन पदों के ऊपर तेरहवीं साल से लेकर सोलहवीं साल की तक काम करने का मौका मिलता है। जब इनकी सर्विस 12 साल की कंप्लीट हो जाती है तो इनका प्रमोशन इन पदों पर होता है। तेरहवीं साल से लेकर सोलहवीं साल तक इनको इन पदों पर काम करने का मौका मिलता है। जब प्यारे साथियों इनकी 16 साल की सर्विस कंप्लीट हो जाती है, जब 16 साल की सर्विस कंप्लीट हो जाती है तो फिर से इनका प्रमोशन होता है और जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट था, जो बहुत बड़े जिले पर था, उनका प्रमोशन कमिश्नर के रूप में हो जाता है। जो डायरेक्टर थे उनका प्रमोशन प्यारे साथियों जॉइंट सेक्रेटरी के रूप में हो जाता है। इनका बेसिक पे बढ़कर एक लाख चौवालीस हजार दो सौ रुपये हो जाता है, ग्रेड पे बढ़कर चौदह हो जाता है और इनको इन पदों पर काम करने का मौका मिलता है जब इनकी सर्विस 16 साल की कंप्लीट हो जाती है। 16 साल से लेकर 24 साल तक की उम्र के बीच में इनको यहाँ पर काम करने का मौका मिलता है। यहाँ पर मैं उम्र की बात कर रहा हूँ, सर्विस उम्र की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। अब प्यारे साथियों क्या होता है, जो कैंडिडेट डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में लगे थे उनको सोलह चौबीस साल की सर्विस के बाद प्यारे साथियों सेक्रेटरीट में जाना ही पड़ता है। ठीक है, उनको फिर हर हाल में सेक्रेटरी में जाना ही पड़ता है। जिन कैंडिडेटों को स्टार्टिंग में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मिला था, जब उनकी सर्विस 24 साल की कंप्लीट हो जाती है उसके बाद उन सभी ऑफिसर्स को सेक्रेटरीट में जाना ही पड़ता है। इसके बाद में जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पद हैं वो समाप्त हो जाते हैं। तो अब प्यारे साथियों क्या हो गया, जो सेक्रेटरीट में थे वो कैंडिडेट भी और जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट में थे वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में थे वो कैंडिडेट भी अब क्या होंगे, एक साथ सेक्रेटरीट में काम करेंगे, एक साथ उनका प्रमोशन होगा। अब देखो जब इनकी सर्विस 24 साल की कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद प्यारे साथियों इनका प्रमोशन होता है एडिशनल सेक्रेटरीट के बाद में। तो प्यारे साथियों ध्यान रखना, 24 साल की सर्विस के बाद में जो कमिश्नर है वो भी एडिशनल सेक्रेटरीट बन जाता है और जो जॉइंट सेक्रेटरी है वो भी प्यारे साथियों एडिशनल सेक्रेटरी बन जाता है। ये बात आपको स्पेशली तरीके से ध्यान में रखना है कि 24 साल की सर्विस के बाद में कमिश्नर भी एडिशनल सेक्रेटरी बन जाता है और जॉइंट सेक्रेटरी भी एडिशनल सेक्रेटरी बन जाता है। बेसिक पे एक लाख बयालीस हजार दो सौ हो जाता है, ग्रेड पे 15 हो जाता है और इनको एडिशनल सेक्रेटरी के रूप में काम करने को मिलता है इनकी सर्विस एज के 25वें साल से लेकर 30वें साल तक। उसके बाद प्यारे साथियों जैसे इनकी सर्विस 30 साल की कंप्लीट हो जाती है, 30 साल की सर्विस कंप्लीट होने के बाद फिर से प्यारे साथियों इनका एक प्रमोशन होता है और जो एडिशनल सेक्रेटरी है वो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बन जाता है। 30 साल की सर्विस कंप्लीट होने के बाद जो एडिशनल सेक्रेटरी है वो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बन जाता है। बेसिक पे प्यारे साथियों दो लाख पाँच हजार चार सौ रुपये हो जाता है, ग्रेड पे 16 हो जाता है। सर्विस के 30वें साल से लेकर 33वें साल तक इनको एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के रूप में काम करने का मौका मिलता है। उसके बाद प्यारे साथियों जैसे इनकी सर्विस 33 साल की कंप्लीट हो जाती है, 33 साल की सर्विस कंप्लीट होने के बाद प्यारे साथियों एक एडिशनल चीफ सेक्रेटरी को का प्रमोशन चीफ सेक्रेटरी के रूप में हो जाता है। 33 साल की सर्विस के बाद में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का जो प्रमोशन है वो चीफ सेक्रेटरी के रूप में हो जाता है। बेसिक पे दो लाख पच्चीस हजार रुपये हो जाता है, ग्रेड पे सत्रहवां हो जाता है। चौंतीसवें साल से लेकर छत्तीसवें साल तक सर्विस एज के चौंतीसवें साल से लेकर छत्तीसवें साल तक इनको चीफ सेक्रेटरी के रूप में काम करने का मौका मिलता है। उसके बाद में प्यारे साथियों, यदि किसी कैंडिडेट की यूपीएससी में सर्विस एज 36 साल की कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद में प्यारे साथियों उनका प्रमोशन होता है cabinet secretary of India के रूप में। और cabinet secretary of India प्यारे साथियों पूरे भारत का केवल एक ही कैंडिडेट होता है। Cabinet secretary of India पूरे भारत का एक ही कैंडिडेट होता है। एक IAS ऑफिसर के 36 साल की सर्विस के बाद प्यारे साथियों उनका cabinet secretary of India के पद पर प्रमोशन होता है। स्टार्टिंग पे बेसिक पे दो लाख पचास हजार रुपये होता है, 18 ग्रेड पे की नौकरी है और उसके बाद जो भी उम्र बचती है उनको इस पद पर काम करने का मौका मिलता है। इसके बाद में फिर कोई प्रमोशन नहीं होता। लेकिन ध्यान रखना प्यारे साथियों, इस पद तक पहुंचने के लिए आपको चाहिए कि आपको कम से कम 37 साल एज ए IAS ऑफिसर काम करने का मौका मिले। कितना? कम से कम 37 साल, ठीक है। तो यदि आप 21-22 साल की उम्र में IAS ऑफिसर बन जाते हैं, 21-22 साल की उम्र में यदि IAS ऑफिसर बन जाते हैं तो आपको प्यारे साथियों cabinet secretary of India के रूप में काम करने का मौका मिलेगा। ये एक बहुत ही अच्छी बात है कि यदि आप 21 साल की उम्र में IAS ऑफिसर बन जाओगे तो आपको cabinet secretary of India बनने का मौका मिलेगा, जो कि भारत का केवल एक ही पद होता है। तो यदि आपका सपना है IAS ऑफिसर बनना तो आपको पूरा डेडिकेशन करना है कि भाई IAS ऑफिसर तो बनना ही है, लेकिन वो हमें केवल और केवल 21 साल की उम्र में बनना है, जिससे कि हम फ्यूचर के cabinet secretary of India बन पाए। तो अब ये वीडियो कैसा लगा, अब कोई भी आपके मन में डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप जरूर पूछना प्यारे साथियों। और जो मैंने आपको लिस्ट बताई थी सबसे कम उम्र के IAS ऑफिसर की, इन फ्यूचर आप जिंदे रहेंगे आपको पता रहेगा कि cabinet secretary of India कौन है, तो इनका नाम देखने को आपको मौका मिलेगा, ठीक है। फिलहाल में जो कैंडिडेट 21 साल के IAS ऑफिसर बन रहे हैं वो हर हाल में इन फ्यूचर में cabinet secretary of India बनने वाले हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों। फिर मिलते हैं हम ऐसे ही दूसरे शानदार वीडियो के साथ। कोई डाउट कोई कंफ्यूजन हो तो आप जरूर डिस्कस कर सकते हैं।